वेलकम स्टूडेंट्स प्यारे बच्चेों, तना साड़े वातावरंदियां तब्दीलियां जां चनौती परे हलातां प्रती साड़ी सरीरक जां मानसीक प्रती किरिया है ए साड़े सरीर दा कुदर्ती टंग है जिस नाल, असीकर, स्कूल, जांके से होर दबादा सामना करन ली त्यार हो जांदे हां तना साड़े रोज मर्रा दे जीवन दा एक हिस्सा है हर व्यक्ती इसनू महसूस करदा है चाहे ओवड़ा होवे जां बच्चा केवल उन्ना दे तना दे कारण पिन हुन दे हां साड़ा विद्यार्थी जीवन भी तना तो मुक्त नहीं है तोहानों मैं कुछ प्रस्थितियां दिन दी हां तुसी सोचो कि तुसी उस स्थिति दे विच की सोच दे हूं तो हाड़ियां की पावनावा हुंदियां की प्रतिकिर्या हुंदि है पारिवारिक वातावरण ठीक ना होन कारण तुसी स्कूल दा कम पूरा नहीं कर पौंदि दूसरा अध्यापक द्वारा जमात विच अचानक टेस्ट ले लेना की तो हाणनों तना पैदा करदा है तो हाड़ि प्रिख्या नेड़े है पर तुसी त्यार नहीं हो एवी तना पैदा करेगा तो हाड़ि प्रिख्या विच काट अंक आए अध्यापक ने तो हाड़ि माता पितानों स्कूल बुलाया है ता तो हाड़े मन विच की चलेगा की तुसी फेर तब तना महसूस करोंगे तो हाड़े पक्के मित्तर ने तो हाड़े नाल गल बात बंद कर दिती है की तुसी ओदों तना नू महसूस करोंगे ए छोटियां जी आंगल्णा हन जो कि बच्चे नूँ तना विच पादिंदियां हन जमात विचविचार चरचा जानों की दूसरे विध्यार्थी वी तो हाड़ी तर आ एही मैसूस करदे हन इक विध्यार्थी नूँ कई तर आधियां गल्णा तना दे सकदियां हन जिमेकी, स्कूल विच रुजान्ना दियां गती विदियां, पडाई अते सैग अकादमिक किर्यामा, परिवार दा महौल, मित्रा नाल संबन, पविखधी चिन्ता, जां कोई होर कारण आओ आपा जानिये कि साड़े जीवन विच केड़े कारख हन जो सानू तना दिन्दे हन तो हानू अग्ये एक चाट दित्ता जावेगा, जिस विच तो हानू दस्य जावेगा, कि तना की कारण हो सकदे हन ये हन मित्तर, परिवार, स्कूल दियां गतिविदियां, पड़ाई, पविख जां होर कारण असी देख्या कि विद्यार्थी अपने जीवन विच अनेक समस्यावा नाल जूज दे हन इनना समस्यावा नाल नजिठन लई, साड़ा शांत, चित, अते केंद्रित मन नाल इनना दा सामना करना बहुत ज़रूरी है आउ मान दी कागरतावदा उनले एक छोटी जी किरिया करिए अपनी अखां बंद करो अपने सरीर नू टिल्ला छड़ो इक तो दस तक गिंती करदे होए लम्मा सा लो इक तो दस तक गिंती करदे होए सा रुको फिर इक तो दस तक गिंती करदे होए सा हौली हौली बाहर कड़ो इस के रियानू तिन वार दोहराओ दिन विच जद कदे समा मिले इस किर्या नू करो इस नाल बहुत सारा तना दूर कित्ता जा सक्दा है तना दो तरांदा हुन्दा है चंगा अते माडा तना चंगा तना तुहानू कम करनली प्रेरित कर्दा है त्यान के इंद्रित रखदा है अते अग्ये वदन विच मदद करदा है जिमे की प्रिख्या दी चिंता नाल अब्यास करना जे कर ये जादा वाद जाए जा लम्मा समा रहे ताथ हड़े कम करन विच रुकावट भी बन्दा है त्यान के इंद्रित नहीं हों दिन्दा अते तुसी पारीपन महसूस कर दे हूँ अग्य है तना दे परबाव की पैंदे हन जिमे मैं तोनू दस्या की तना हर एक व्यक्ती नू उंदा है प्रन्तु हर व्यक्ती नू समान रुप विच परबावित नहीं करदा व्यक्ती गत पिन तामा इस दाइक वड़ा कारण हन अज असी जानन्दी कोशिश करांगे की तना दे समबावी परबाव की हुन दे हन इस तो पहला आओ जानिये की तुसी तना ग्रस्त हो के नहीं हेट लिखी सारनी नू हमेशा ओल्वेस कदे कदे सम टाइम्स कदे नहीं नेवर विच उत्तर परो पहला है मेरे मित्तर केंदे हन की मैं बहुत चिंता कर दी हाँ तुसी अपने विवहार बारे दसो की तुसी की कर दे हो हाँ जा हमेशा कदे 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 नहीं सेकिंड है जाद मैं तना विच हुन दी जा हुन दा हाँ ता मेननू बहुत गुसा ओंदा है अते मैं चिड़ चिड़ा हो जान दा जा जान दी हाँ तुसी अधित्य टिक करनी है तुसी अपने मानविट सोच के रखने है कि तुहाड़े उत्तर की हन हाँ जा हमेशा लई तिन अंक लगाऊंगे कदे कदे लई दो अंक लगाऊंगे कदे नहीं लई एक अंक लगा लो तीसरा है प्रिख्या तो पहलना मेननू बखार हो जान दा है हाँ कदे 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 नहीं मैं सोचदा रेंदा या सोचदी रेंदी हाँ कि तुसी मेरे बारे की को होंगे हाँ कदे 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 नहीं स्कूल जान तो पहलना मेन्नू पेट दर्द होन लग जान्दा है हाँ, कदे कदे, कदे नहीं मेन्नू समा कट ते कम जादा लगदा है हाँ, कदे कदे, कदे नहीं कबराहट कारण मैं अपने काम ते त्यान नहीं लगा पौन्दा हाँ, कदे-कदे, कदे नहीं अक्सर बिना किसे कारण मेरा सिर दर्द कारण लग जान्दा है हाँ, कदे-कदे, कदे नहीं चिन्ता होंते मेनू कबरा आठ हुन्दी है अते बहुत पसीनना ओन्दा है हाँ, कदे-कदे, कदे नहीं मेनू पविखधी चिंता रेंदी है हाँ, कदे कदे, कदे नहीं प्रिख्या तो पहला मेनू नीद नहीं ओदी हाँ, कदे कदे, कदे नहीं अधियापक नू प्रशन सुनोन लग्यां मेनू चक्कर आ जान दे हन हाँ, कदे कदे, कदे नहीं हुन तुसी इनना अंकां दा जोड लगाओ ते देखो तो अड़े अंक किन्ने बन दे हन इनना अंकां तो तुसी अंदाजा लगा सकते हो कि तो हड़ा तनादा पद्दर की है वद अंक वद तनादर सौन दे हन अतिक काट अंक काट तना दर्सोंदे हन। अपने आप नाल एस गाल दे बारे मन विच चर्चा करो, मन विच सोचो तुसे किन्ने तना अग्रस्त हों। तना साडे विवहार अते सरीरक अते मानसक से अतुत पर बहुत असर पौंदा है। एसाडी सोच शक्ती दी सपष्टता पर बाफशाली टांगनाल कम करन दी योगता नू कटा दिन्दा है। लम्मे समय तक रैन वाला तना अकसर व्यक्ती नू बहुत सारियां बिमारियां दा शिकार बना दिन्दा है। विद्यार्थ्यां विच आम तोरते एह लच्छन देखन नू मिल दे हन। ठकान, गुस्सा, उदासी, चिड़चिड़ापन, कम करन दिल ना करना, लगातार इक विचार दा चल दे रैना, सिर दर्द, बद हजमी, बे चैनी होना, चक्कर ओना, वद जां कट नीद दा ओना, पार दा वदना जां कटना, नो खाना, दिल दी तड़कन वदना, वद जां कट खाना, कबराट होना, पसी ना ओना, जात्यान ना लगाँ, आओ जानिये कि तना नू किमें दूर किता जा सकता है, स्ट्रेस मैनेजमेंट टिप्स, असी नौकरी तो आके बहुत ठक जान दे हा, ता सानू अपने आपनू तना तो खर लेई, रेस्ट करन दी बहुत लोड है, सानू काम तो आके कोई भी पनुरंजक चीज देखनी चाहिदी है, ता जो असी दुबारा अपनी अनर्जी नू रीगेन कर सके, अगर सानू डिप्रेशन फील हुंदा है, असी दुखी महसूस कर दे हा, ता सानू योगा अगर कोई लडाई कर रहा है, ता सानू कोशिश करनी चाहिदी है, ता अपने आपनू अकांत विच्च लजा के, उस नाचारियां चीज़ां तो दूर रखिये, जेडियां सानू तना पैदा कर दिया हन। बच्चियों कोशिश करनी चाहिदी है, अपने आपनू व्यस्त रखन दी, ता जो तना मुक्त जीवन जया जा सके। स्ट्रेस मैनेजमेंट लई बहुत जरूरी है अपनी आपनू इंज्वाए करना। सब तो पहलना टाइम नू मैनेच करना बहुत ही आवशक है। योगा करना सादे लेई बहुत जरूरी है। वियाम करना, एक्सरिस करनी बहुत जरूरी है। सानु अपनियां होबिज नू फॉलो करना चाहिदा है, जो सड़ा मन करदा है, सानु ओही करना चाहिदा है हर एक बंदा अपने खुशी महसूस ओदों ही करदा है, जदों अपने मन दे चामानू पूरा करे एक संगीत कार संगीत नू लिख के, गा के, अपनी खुशी नू महसूस करदा है, पेंटर पेंटिंग करके, कुमेयार कडे बना के, डांसर डांस नरित करके, उसे तरह खिडारी खेड के, जेड़ी जेडी जिस दी रूची है, उसनू अपना के तनानू दूर किता जा सकता है फेर है सानू कुदरत देविच रहना चाईदा है, कुदरत बहुत ही प्यारी है, ओ सानू तना नहीं हों दिल्दी, सानू स्पा करवोना चाईदा है, सानू कौंसलिंग करनी चाईदी है, अपने तो वड़े कोल जाके, उस दे नाल अपने मन दियां गल्लानू सांजा करना हाँ ता जो साड़े मन दियां सद्रा खुल सकनग। संगीत दा सहारा लेणा है ए सब चीजवां करन नाल साड़ी जिंद्गी सुखाली बढ़ जाना दी है ते असी बड़े ही खुश दिल इंसान बढ़ जाना हाँ असी खिडे मत्ते साब नू मिल दे हां अग्य है खुश रैन लेई, तना मुक्त रैन लेई, सानू सोथ समझ के फैंसले लेने चाईदे है सानू फिट रेना चाईदा है, तंदुरुस्त रेना चाईदा है, कॉन्टिडेंट होना चाईदा है ते बड़े ही अरामदारी नाल हरेक काम करना चाईदा है ताक जो साड़ा ब्लाड प्रेशर वी नावदे ते असी जादा उतसुक ते चेतन हो के काम करिये उतसुक ना जादा हुईए जादा उत्सुकता ही साड़े हार्ट बीट नूव दोंदी है ते जिस नाल सानू तनावी पैदा हुंदा है अराम नाल अपना जीवन निर्बा कर दे हुए असी अपने कम करांगे तां तना मुक्त रहांगे सानू वदिया खाना पीना चाईदा है शौपिंग ते जाना चाईदा है सकरात्मक सोच रखनी चाईदी है उच्ची उच्ची हसना चाईदा है जादा फोन दा इंटरनेट दा यूज नहीं करना चाईदा जेडियां जरूरी चीज़ां हान उन्नानू मुख रखके उन्नानू पूरा करन दी कोशिश करनी चाहिदी है ते जेडियां चीज़ां दी सानू लोड है सानू ओधी सारनी बना लेनी चाहिदी है ता जो important चीज़ां असी अपने समय ते पूरियां कर सकीए ता अपने टीच्यानू मुकम्मल कर लेए इस नाल असी तना तो मुक्त रह सक दे हाँ सानू तना नहीं हुंदा फिर है stress management clear your mind, relax your body and lead a happier and healthier life आप दे मन नू दिमाग नू साफ रखो ते तंदुरुस्त जीवन दा निर्बा करो happiness everyday, हर दिन खुश रहो ता जिन्दगी खुशाल रहेगी तना मुक्तिलेई एवी जरूरी है कि असी खुश रहे ते खुश रहन दे बहुत सारे फैक्टर हम सब तो पहला कि सानू शक तो मुक्त होना चाहिदा है सानू किसे ते या अपने आप ते शक्की नहीं होना चाहिदा सानू अपनी टाइम ते अनर्जी उर्जानू वेस्ट नहीं करना चाहिदा सानू पविख दे बारे या पास्ट दे बारे नहीं सोचना चाहिदा पूतकाल बारे ना सोचके सानु वर्तमान विच ही रह के अपना जीवन निर्वा करना चाहिदा है सानु किसे होर तो या अपने आप तो भी जादा उम्मीद नहीं करने चाहिदी ता जो सद्या उम्मीदा जे ना पुरिया होन ता उतना पैदा ना करन सानु सोशियल होना चाहिदा है समाजिक प्राणी बन के रहना चाईदा है हस दे खेड दे रहना चाईदा है दुझ्यां दे मजाक सेंड दी ते दुझ्यानाल मजाक कर दे रहना चाईदा है सानू पुराने बजुर्गां दे रिती रिवाजानू भी फॉलो करना चाईदा है प्यार रखना चाहिदा है, ग्रीबमादी मदद करनी चाहिदी है, फेथफुल रहना चाहिदा है, जदों असी अपने माननों खुश रखांगे, अप चंग्यां चिज्जां करके, अपने दिल खुश रखांगे, ता तना हो ही नहीं सकदा सानू विश्वास रखना चाहिदा है, पर मातमा थे, अपने आप थे, अपनी शक्ती थे, अपने विच कॉन्फिडेंस रखना चाहिदा है, सानू एक टीच्चा बना लेना चाहिदा है, कि जिन्दगी देविच असी एहे बनना है, ते उस देलेई ही सानू अपनी जिन्दग वा लगाओगे ते जद हो पूरी हो जाएगी तो आनू खुशियां ही खुशियां मिलन गियां ते तना बिलकुल नहीं होएगा तुसी इस तरह इना चीज़ा नू अपना के तना मुक्त जीवन जेओ सकदे हो किसे ने क्या है ओ स्ट्रेस गिव मी आ ब्रेक ओ तना मेनू ब्रेक दे दूर जा ते लीड़ा हैपियर लाइफ मेनू वधिया लाइफ जेओन दे तुसी अपने आपनू कदे ना कहो कि मेरे कुल टाइम नहीं है क्योंकि एक एहन नाल साड़े मन दे विच एहजी उत्तेजना पैदा हुंदी है जो सानू तना दिन्दी है साड़ी एफिशेंसी नू काम करन दी कुशलता नू कटा दिन्दी है जिन्नी असी एनरजी लौदे हाँ वो सानू बेचैन कर दिन्दी है सगो एडवांस दे विच पहलना ही प्लैन बना के रखो तुसी कहो कि साड़े कोल बहुत समा है ते मैं लेजी नहीं हाँ मैं बहुत जेड़ी चीज तुसी अपने दिमाग नू पेजोंगे ओही चीज ओही बोड़ी थोंगी फील करोगी लंबे लंबे साड़ो सारे कम एक जगा ते लिखलो ते समा दे आंदे नाल नाल उसनू पूरे कर दे रहो कम पूरे हुंदे जानगे तनामुक्त जीवन जियोंदे जा जावे जे असी तनामुक्त जीवन जियोंदा है बहुत वजिया त्यार होवो ताकि अंद्रों ही खुशी प्राप्त होवे जो चीजां तो अन्नू दुख दिन दियाहन उन्ना तो दूर रहो लगातार काम करन ते जे तुसी स्ट्रेस महसूस कर दे हो ता अपने आपनू ब दूसरे अनू रिक्वेस्ट करो कि ओ तो अड़ी भी मदद करन तुसी उन्ना दी मदद करो खुश पर्या जीवन जियोंदान्स करो वॉक ते जाओ गल बात करो किसे नाल प्यार नाल गलना करो फोकस रखो ओस गल ते जो तुसी करना है अपने इमोशन से कंट्रोल रखो जो चीजां तो अड़ी लाइफ दे विच चुनौतियां लेके आंदी है उसनू चैलेंज समझ के पूरा करो स्माइल करदे रहो स्माइल करदे करदे अपनी जिन्दगी नू जोन दे जाओ स्ट्रेस दाता सवाल ही नहीं उठेगा एक स्टोरी है जी दे विच अध्यापक एक गलास पानी दा चुक के अपने बच्चा नो पुछता है कि इस दा वेट किन्ना होवीगा बच्चे जवाब दिन दे हन वी ग्राम तो पान्सो ग्राम तक वक्रे वक्रे जवाब आँ दे हन अध्यापक दासदा है कि इस दे वेट दा कोई मतलब नहीं कोई इट ड़संट मैटर डिपेंड की करदा है कि तुसी इसनू किसनी कितनी देर तक चुक के रख्या है जे तुसी इनू एक मिंड तक चुक के आ है ता इसनल कोई नुकसान नहीं होएगा कोई प्रॉबलम नहीं आवेगी पर जे तुसी इसनू कंटे लई चुक के रखोंगे ता तो हाड़े बाविच दर्धोन लगगेगा ते जे तुसी एक दिन लई चुक के रखोंगे ता तो आनू एम्बुलेंस नू बलाना पवेगा कैन तो पाव ए है कि जिननी देर तक तुसी किसे बर्डन नू किसे बोज नू चुक की रखोंगे ता ओ वददा ही जावेगा कटेगा नहीं पाव जिनना स्ट्रेस तुसी चुक की रखोंगे ओ तो आड़ी बोड़ी ते दिमाग ते बहुत माड़ा असर पावेगा जिमे तुसी एक गलास चुक क्या ते ओनू जे रख दिता ता ओ साड़े जिन्दगी ते, साड़े दिमाग ते, शरीर ते कोई असर नहीं पावेगा उसे तरह ही अगर तना हुंदा है, काम कर दे हुए ता अब जदों असी करे बापस आन दे हां ता ओदों सानू सारा तना बार छड की आना चाईदा है फैमिली एक जेही चीज है जो सारे दुखनों दूर कर दन दी है करे आनद्या ही सानू अपने बच्चा देविच आपने मा बाप देविच रुज जाना चाईदा है ते उनना दी खुशिया देविच अपनी खुशी ते आपनी खुशिया या गमिया भी उन्नानु दसनिया चाहिदी आहान ताह जो खुशिया परया जीवन जे हो सकिये Thank you God bless you all with a happy life and healthy one Thank you so much